Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट Geography का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे एट्थ स्टैंडर्ड के लिए Geography सब्जेक्ट का एक और न्यू एंड फ्रेश एंड बेहतरीन चैप्टर आपके लिए लेकर आ गए हैं दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 4 structure of ocean floor. जी हाँ दोस्तों, फोर्थ चैप्टर पे आ चुके हैं। इसके पहले के तीन चैप्टर हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिए, आप जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। एंड साथ ही में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, इस चैप्टर की शुरुआत करेंगे, तो पहला लेक्चर आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। एंड जैसा मैंने बोला कि आप जो है प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो, क्योंकि प्लेलिस्ट में हमने पूरे के पूरे सब्जेक्ट जो आपके साइंस के, मैथ्स के, हिस्ट्री, Geography, सिविक्स, हर एक के वीडियो अपलोड करके रखे हैं। साइंस और मैथ्स का तो पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस कंप्लीट है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और बाकी जो स्टैंडर्ड है उनको भी आप बता सकते हो कि सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ हर एक के वीडियोस पहले से ही हमने रिकॉर्ड करके अपलोड करके रख दिए हैं, ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। बस आप जाइए प्लेलिस्ट में, अच्छे से ढूंढिए और अच्छे से पढ़ाई कर लेना, जितना हो सके उतना कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर कर लेना। ठीक है, शुरुआत करें आज के इस वीडियो की। तो देखो, सबसे पहले एक चीज आपको मैं बता दूं कि Structure of Ocean Floor इस चैप्टर का नाम है, यानी कि हम इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं कि जो फ्लोर होता है ओशन का, ओशन आप सभी जानते हैं समुंदर, या फिर मैं महासागर बोल सकता हूं हिंदी में उसको। जैसे जो बड़े बड़े ओशन होते हैं आपको पता है, पैसिफिक ओशन होता है, प्रशांत महासागर हिंदी में बोलते हैं, ठीक है ना, अटलांटिक ओशन होता है, इंडियन ओशन जो हमारा इंडिया के नीचे पूरा ओशन है, ठीक है ना, ये इंडियन ओशन हो गया, फिर एक ऊपर है आर्कटिक ओशन हो गया। तो ये जो पर्टिकुलर चीजें हैं, ठीक है ना, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, ओशंस बोलते हैं। अब ओशन जो होते हैं ये बहुत ही विशाल होते हैं, बहुत ही ज्यादा बड़े होते हैं, यानी पूरा पृथ्वी पे अगर देखोगे आप तो इकहत्तर परसेंट क्या है, पानी है, और उसमें से लगभग मतलब एक या दो परसेंट को हटा दो, पूरा का पूरा ओशन ही है। ठीक है, तो ओशन जो होता है बहुत ही बड़े बड़े विशाल होते हैं, बहुत बड़े होते हैं, और गहराई में भी आप देखोगे ओशन जो बहुत गहरे होते हैं, लेकिन कभी आपने इमेजिन किया कि वो जो ओशंस होते हैं उसके नीचे जो गहराई है उसके अंदर क्या है, क्योंकि वो भी तो कभी खत्म हो रहा है ना, वो जो गहराई है समझ लो तो वो भी जाके एक जमीन पे खत्म हो रहा होगा। तो जो सबसे नीचे वाला पार्ट है, ये सबसे नीचे वाला जो हिस्सा है, इसमें क्या क्या चीजें होती हैं, ठीक है ना, ये हमने एक डायग्राम के थ्रू आपको बताने की कोशिश करूंगा आज के दिन। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देख लोगे आज तो पूरा हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, शुरुआत करें। ठीक है, चलिए सबसे पहले अगर मैं बात करूं, अगर ये जो ओशन फ्लोर है इसका स्ट्रक्चर के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले होता है उसका रिलीफ, यानी कि सबसे पहला जो ज्योग्राफिकल एक्सप्लेनेशन की पॉइंट की बात करूं, इकहत्तर परसेंट जो है सिर्फ और सिर्फ पानी है, ठीक है, और यहां पे कुछ लैंड होता है। एंड ये जो लैंड होता है कहीं ना कहीं पानी आप देखोगे ना तो पानी पूरा का पूरा ऊपर है, यानी कि आप अगर इसको डायग्राम को अगर इमेजिन करने की कोशिश कर रहे हो, थोड़ा छोटा मैंने बनाया क्योंकि बहुत बड़ा डायग्राम था तो पूरे बोर्ड पे आ नहीं सकता था, लेकिन इमेजिन करो और सेम डायग्राम आपको आपके बुक में मिल जाएगा। मैं हमेशा बोलता हूँ जब भी मैं हिस्ट्री, Geography, पॉलिटिकल साइंस ऐसे सब्जेक्ट कुछ पढ़ाऊंगा, सिविक्स वगैरह पढ़ाऊंगा, तो आप बुक सामने रखोगे तो आपको और ज्यादा आसानी हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, ये समझ लो पूरा ओशन है, ये पूरा ऊपर जो है समुद्र का पानी और नीचे उसकी जमीनें हैं।
उसकी जमीनें हैं। अब उसमें बहुत सारे शेप्स होते हैं अलग अलग टाइप के, तो वो क्या होता है वो डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप इमेजिन करो कि यार जो समुद्र का पानी होता है उसके नीचे भी आप एकदम एंड में चले जाओ, एकदम गहराई में उतर जाओ, तो वहां पे भी क्या होती है, जमीन होती है, लैंड होती है। वहां पे भी क्या होती है, लैंड होती है। और लेकिन वो जो जमीन होती है वो प्लेन जमीन नहीं होती है, वो उबड़ खाबड़ होती है। यानी कि हो सकता है कहीं पे आपको पूरा सा एकदम गहरा खाई जैसा दिखने मिले अंदर की तरफ, हो सकता है एक पहाड़ जैसा अंदर चीज देखने मिले, हो सकता है इरेगुलर शेप जैसा देखने मिले, हो सकता है कहीं पे प्लेन देखने मिले। तो आपको अलग अलग शेप्स जो है वो देखने मिलते हैं जो अंडर वाटर डाइविंग करते हैं। कुछ ऐसे एक्सपर्ट्स होते हैं, आपको पता है, वो पूरा सूट वीट पहन के, वो हेलमेट लगा के, ऑक्सीजन सिलेंडर लेके वो एकदम गहराई तक उतरते हैं। आपने देखा होगा ये सब चीजें, ठीक है ना। बहुत सारे चैनल से हम लोग को दिखाते हैं अंदर की लाइफ क्या है क्या नहीं, तो वो सभी चीज के लिए भी वो लोग को पता चलता है कि अंदर क्या है। तो ये सब चीज हम लोग जानेंगे। तो सबसे पहले इसका geographical explanation point of view बात करें तो वो है दोस्तों the relief of the ocean floor, हमारा पहला टॉपिक आज के लिए, ठीक है, the relief of the ocean floor. अब ये जो रिलीफ है ये एग्जैक्टली क्या है, तो रिलीफ की बात करूं तो लैंड जो है वो सबमर्ज हो जाता है किसके, बिलो द ओशनिक वाटर. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओशन फ्लोर बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, ओशन फ्लोर। यानी कि ये जो चीज आप देख रहे हैं ये आपका पूरा का पूरा क्या है, ओशन रिलीफ है। ये जो पूरा डायग्राम जो मैंने बना के रखा है आप बुक में भी आप देख सकते हो, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओशन रिलीफ बोलते हैं, ठीक है। हम लोग का टॉपिक वही है ना, the relief of the ocean floor. ये पूरा का पूरा डायग्राम क्या है, ओशन रिलीफ है। और इसमें अगर मैं बात करूं, हमने एक चीज बोला कि पूरा का पूरा हम लोग समुद्र का पानी अगर कंसीडर करें, जो ओशन है उसका पानी कंसीडर करें, तो जो लैंड है कहीं ना कहीं वो पानी के नीचे क्या हो गया है, सबमर्ज्ड हो गया, यानी कि नीचे दबा हुआ है और उसके ऊपर पानी है पूरा, करोड़ों लीटर, करोड़ों का करोड़ों लीटर पानी जो है उसके ऊपर है, ठीक है। अब वही अगर मैं बात करूं जो रिलीफ होता है ना ओशन फ्लोर का, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है, कितना ज्यादा डेप्थ है। यानी कि हो सकता है समुद्र के अंदर जो चीजें हैं, यानी कि जो रिलीफ जो है वो अलग-अलग शेप के हो सकते हैं और उसकी जो डेप्थ होगी, उसकी जो गहराई होगी वो भी क्या हो सकती है, अलग-अलग हो सकती है, ऐसा भी यहाँ पे माना गया है। तो एक अकॉर्डिंगली अगर बोला जाए कि उसका शेप भी अलग है, डेप्थ भी अलग है, और अकॉर्डिंगली ये बोल सकते हैं कि जो एवरेज डेप्थ है, जो एवरेज गहराई है ना किसकी, ओशियंस की, वो लगभग है दोस्तों 3700 मीटर। आप इमेजिन करो यार, 3700 मीटर, बहुत गहरी यहां पे गहराई हो सकती है। यानी कि समुंदर में आप, और इसको मैं किलोमीटर में कन्वर्ट करूं तो 3700 मीटर मतलब होता है 3.7 किलोमीटर, ठीक है। यानी कि समुंदर में लगभग आप 3.5 किलोमीटर अंदर की तरफ जाओगे, 3.7 किलोमीटर अंदर जाओगे, तब जाके आपको जमीन जो है दिखना शुरू होगा समुंदर के अंदर वाला। तो इतनी ज्यादा गहराई है। तो ये मैंने जो बोला गहराई है, एक फिक्स गहराई नहीं है, उबड़ खाबड़ हर जगह है, लेकिन ये हमने एवरेज मान लिया है कि कहीं पे तो नीचा होगा, कहीं पे थोड़ा ऊंचा भी होगा, तो एक एवरेज हमने पकड़ के चला। तो एवरेज जो गहराई है, डेप्थ जो है ओशन फ्लोर की, ओशन की, ये कितनी है, 3700 मीटर है, ऐसा यहां पे माना जाता है। और जो ओशन बेड जो होता है ना, ये भी जो है ना, इसमें बहुत सारी चीजें होती है। तो ओशन बेड की अगर मैं बात करूं, इसमें बहुत सारी चीजें आपको देखने मिलेगी कि कहीं आपको ऐसा लगेगा कि बहुत ज्यादा खड्डा आ रहा है, लेकिन कहीं पे भी आपको देखने मिलेगा कहीं ऊंचाई भी है, फिर कहीं पे आपको देखने मिलेगा प्लेन है, फिर आपको ऊंचाई देखने मिलेगी। दिख रहा है आपको डायग्राम में मैंने बनाने की कोशिश की है। फिर कहीं पे सीढ़ियों जैसा कुछ चीजें दिखेगा, कभी ऊंचाई, कभी गहराई, फिर कभी प्लेन, कभी एकदम ज्यादा गहराई, ठीक है ना, इसको मरियाना ट्रेंच बोलते हैं, बताऊंगा इसके बारे में, बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। फिर एकदम हाइट, ऐसा भी आपको देखने मिलेगा। यानी कि हर जगह आप देखोगे तो ओशन बेड जो होता है, जो नीचे का पार्ट जो होता है, ये बहुत ज्यादा उबड़ खाबड़ होता है और इसमें बहुत सारे अलग अलग शेप्स होते हैं। और जो ओशन फ्लोर होता है ना, ओशन फ्लोर का ये जो रिलीफ है, ठीक है ना, ओशन फ्लोर का जो रिलीफ है, इसको अगर मैं बात करूं तो इसमें बहुत सारे अलग अलग टाइप के क्या है, लैंड फॉर्म्स है, अलग अलग टाइप के लैंड फॉर्म्स, अलग अलग टाइप के जमीन इसके अंदर सिचुएटेड है। और जो स्ट्रक्चर होता है ओशन फ्लोर का, जो स्ट्रक्चर होता है, अगर मैं इसकी बात करूं, ये भी अलग अलग डिफर करता है। हो सकता है कि यहां का जो स्ट्रक्चर है फ्लोर है वो थोड़ा अलग हो, यहां का जो स्ट्रक्चर एंड फ्लोर है ये भी थोड़ा अलग हो, एंड हो सकता है उसके अंदर का जो लेयर्स होते हैं ना वो भी डिफरेंट डिफरेंट हो जाए। यानी हम ऐसा नहीं बोल सकते कि आप यहां से अंदर डाइव मारो ये वाला पोर्शन में तो जमीन आपको जो मिलेगा वो सेम होगा, और यहाँ पे जो डाइव मारोगे यहाँ पे सेम होगा। हो सकता है टोटली डिफरेंट हो, हो सकता है कुछ सेम हो, हो सकता है टोटली सेम हो, तो ऐसा भी हो सकता है। चेंजेस बहुत सारी चीजें हमने देखने मिले। और हम लोग अगर सीक्वेंस की तरफ अगर हम ध्यान देंगे, जैसे ही हम लोग कोस्ट की तरफ से निकलना शुरू करते हैं, आपको पता है ना कोस्ट, कोस्ट मतलब क्या होता है, बीच आपका, यानी कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका समुंदर जो है गहरा होना शुरू हुआ, यानी कि इधर पूरा बीच है, इधर पे लोग खेलते हैं, नहाते हैं, पानी में एंजॉय करते हैं। आपको पता है ना, बीच पे जाते हैं हम लोग, समुद्र के किनारे जाते हैं, जुहू चौपाटी जाते हैं, हमारा हमारे आसपास एक चिंचनी बीच है, वहां पे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आप समुद्र के अंदर घुसते हो तो पानी तो लेवल तो उतना ही है, पानी का जो लेवल है आप देख सकते हो इतना ही है, ये पूरा पानी का लेवल है, सबसे टॉप वाला जो ब्लू लाइन दिख रहा है आपको ये पानी का लेवल है। लेकिन जैसे जैसे हम लोग यहाँ पे उतरना शुरू करते हैं तो जमीन जो है वो नीचे की तरफ धंसते चले जाता है, क्योंकि नीचे की तरफ जा रहा है ना, तभी तो यार पानी मतलब गहरा होते जाता है ना पानी, हम लोग बोलते हैं ना गहराई बढ़ती जा रही है। एक्चुअली गहराई क्या बढ़ रही है, वो आपका जमीन जो है वो नीचे नीचे होते जा रहा है और पूरा पानी पानी पूरा ऊपर आते जा रहा है, यही चीज है ना। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो जैसे ही हम लोग कोस्ट की तरफ से यहाँ पे अंदर की तरफ जाएंगे तो जो ओशन फ्लोर जो होता है उसका शेप पूरा चेंज होने लगता है। उतरोगे आप यहाँ पे, उतर रहे उतर रहे गहरा होते गया, और यहाँ पे एक बार आ गए तो ऐसा लगेगा कि यार एकदम अचानक से गहरा आ गया। यानी कि अगर कोई इंसान यहाँ पे है, इमेजिन करो, देखो अगर कोई इंसान यहाँ पे तो उसको कितनी गहराई का सामना करना पड़ेगा अगर उसको नीचे जाना हो तो, ठीक है। और कोई नॉन स्विमर होगा तो, यानी कोई जिसको स्विमिंग नहीं आती वो होगा तो वो तो बेचारा डूब के मर जाएगा वहां पे, ठीक है ना। लेकिन यहां तक का जो होगा वो चलो आ जाएगा, क्योंकि वो इसके यहां तक पानी आएगा, यहां तक पानी आएगा। लेकिन वो जैसे जैसे और अंदर चले जाएगा, समुद्र के अंदर घुसते चले जाए घुसते चले जा रहा है, तो वो आपका जो जमीन है वो और धंसती चले जा रही है, नीचे की तरफ जाती जा रही है, क्योंकि पानी तो उतना ही है, लेवल तो उतना ही है पानी का, लेकिन आपकी जमीन नीचे होती जा रही है, तो कहीं ना कहीं आपकी जो हाइट होगी वो नीचे नीचे चली जाएगी और पानी का जो लेवल है वो ऊपर का ऊपर ही रहेगा। समझ में आ रहा है दोस्तों? इस प्रकार ये चीज होता है, यानी कि जैसे हम लोग कोस्ट की तरफ से अंदर जाते हैं ये चीजें चेंज होने लगती है। अब यहाँ पे एक टॉपिक पढ़ना है हमें, अब इसके अंदर से जो चीजें हैं वो हम लोग धीरे धीरे पढ़ेंगे। तो कॉन्टिनेंट पता है हम लोग को, जहां पे हम लोग रहते हैं वो हमारा कॉन्टिनेंट है। हम अब एशिया में रहते हैं तो हमारा एशिया कॉन्टिनेंट है, इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में, मुंबई में रहते हैं जुहू चौपाटी समझ लो, यहाँ से निकलना शुरू किया, अंदर घुसे अंदर घुस के, तो ये जो पार्ट है ये पूरा कोस्ट है। लेकिन जैसे ही अंदर आ जाएंगे तो सबसे पहले जो पार्ट शुरू होगा उसको बोलते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ। तो ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या है इसको हम लोग पहले डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। कॉन्टिनेंटल शेल्फ। ये जो चीज लिखा हुआ है, ये जो इतना हिस्सा, ये जो हिस्सा दिख रहा है ना, इसको हम लोग बोलते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ। इसको हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। तो क्या होता है कॉन्टिनेंटल शेल्फ? अगर इसकी मैं बात करूं कि जो लैंड नियर द कोस्ट होता है, जैसे आपका बीच शुरू हुआ, कोस्टन कोस्ट लाइन बोलते हैं ना उसको, नियर द बीच का जो लैंड होता है एकदम बीच के एकदम कोने में, किनारे में, किनारा वाला जो चीज होता है उसको कोस्ट बोलते हैं। तो जो जमीन लैंड के नजदीक होती है, यानी कि जो कोस्ट के नजदीक होती है, माफ कीजिएगा, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक तरीके से कॉन्टिनेंटल शेल्फ बोलते हैं। और साथ ही में ये जो लैंड होती है वो सी के अंदर सबमर्ज हो जाता है, यानी कि सी के अंदर समा गया है वो। देखो अब यहाँ पे जो कॉन्टिनेंट का लैंड है, धीरे धीरे ये जो लैंड है अंदर की तरफ चला गया, यानी कि ये समुद्र का पानी जो है, ये पूरा पानी है ना समुद्र का, लाइन जो दिख रहा है ये सी का लेवल है ऊपर वाला, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं ये पूरा का पूरा जो पूरा लैंड है, ये जमीन जो है वो समुद्र के अंदर सबमर्ज हो गया, वो अंदर की तरफ चला गया, दिख रहा है आपको, पूरा अंदर की तरफ चला गया। तो कहीं ना कहीं जो लैंड है ये सबमर्ज हो जाता है और इसी चीज को हम लोग बोलते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ। और इसकी एक और चीज की बात करें यहाँ पे कि ये जो होता है this is the shallowest part of the ocean bed. Shallowest मतलब क्या होता है, वहां का जो पानी होता है वो शैलो होता है, यानी कि बहुत ज्यादा गहरा नहीं होता है। ये बहुत ज्यादा गहरा है क्या, यहां तक आप देखो, अब इसको मत इसको मत गिनो, ये जो गहरा खाई जैसा दिख रहा है ना उसको मत गिनो, सिर्फ यहां तक देखो, यहां तक। तो ये जो पार्ट है ये पूरा शैलो होता है, यानी कि हम जब समुद्र के अंदर घुसते हैं ना एंजॉय करने के लिए, तो यहां तक जाते हैं, यहां तक के पानी में, यहां तक के पानी में जाते हैं, तो उसको शैलो वाटर बोलते हैं, यानी गहरी खाई नहीं है वो, गहरी अंदर डूब नहीं जाओगे आप जाके, वो जमीन है आपके पैर के नीचे, तो आप वहां पर सपोर्ट पा सकते हो, जमीन का अंदर जमीन है आपके, ठीक है, आपके अंदर क्या है, जमीन है। लेकिन जैसे ही आप उसके आगे बढ़ोगे तब वो गहरी खाई शुरू हो जाएगी और उसको कॉन्टिनेंटल स्लोप बोलते हैं। तो वो हम लोग पढ़ेंगे अभी कॉन्टिनेंटल स्लोप क्या आता है, लेकिन पहले ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ समझ लो। तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या है, आपका एक जमीन है, लेकिन उधर पे जो पानी होती है वो थोड़ी शैलो होती जाती है, यानी धीरे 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 क्या है वो शैलो है, यानी कि आप उसमें डूब नहीं जाओगे, आप उसमें डूब के नहीं मर सकते, आप डूब नहीं जाओगे, वो एक फिक्स जमीन है आपके पैरों के नीचे। जैसे स्विमिंग पूल में आपके पैरों के नीचे एक जमीन होती है ना टाइल्स की, वैसे यहाँ पे एक जमीन है, तो इसको शैलो वाटर्स बोलते हैं यहाँ पे, ठीक है। और ये धीरे धीरे क्या होती है, बहुत ही ज्यादा आगे तक जाती है, और ये लगभग कितने देर कितने देर तक फैलती है, लगभग ये किलोमीटर्स तक फैली हुई होती है, ठीक है। और यहाँ पे जो सबमर्ज कोस्ट लाइन जो होता है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक तरीके से ओशन बेड के हिसाब से वो आगे आगे बढ़ते रहता है। और एक चीज यहाँ पे मुझे आपको बताना है कि जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो होता है, जो हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, जो टॉपिक हम लोग पढ़ रहे हैं, जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो होता है, ये हर जगह सेम होगा ऐसा गारंटी नहीं है, ठीक है। यानी कि जैसे कि आपने बोला कि यहाँ पे चलो जमीन है, जमीन है, जमीन है, यानी कि प्लेन जैसा जमीन है, थोड़ा थोड़ा नीचे की तरफ जा रहा है, लेकिन ये हर समुंदर में होगा क्या, ऐसा नहीं। कभी कभी ऐसा भी होता है कोई समुंदर में आप जाओगे ना, तो यानी कि इतने पानी में जाने के बाद अगला आप स्टेप आगे बढ़ाओगे ना तो आप गिर जाओगे अंदर, गिर जाओगे अंदर मतलब आपको ऐसा महसूस होगा कि आपके पैरों के नीचे से जमीन जो है वो चली गई है, अब जमीन गहरी हो गई है, ठीक है। जैसे स्विमिंग पूल में जाते हैं, स्विमिंग पूल में भी हाइट होती है, आप छह फीट के हाइट तक हो, छह नहीं पांच फीट समझ लो, मेरा हाइट 5.7 है, ठीक है, तो मैं अपने हाइट तक हूं यहाँ पे, लेकिन जैसे मैं छह फुट के पानी में गया तो मुझे ऐसा लगेगा कि मेरे पैरों के नीचे से जमीन चली गई, सेम वैसा महसूस होता है यहाँ पे। समझ में आ रहा है? थोड़ा इमेजिन करने की कोशिश करो ये सिचुएशन को, ओके।
तो ये क्या हो जाता है, बहुत नैरो हो जाता है, जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे वैसे नैरो हो जाता है। और ये जो है लगभग हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर्स जो है वो ब्रॉड होता है, चौड़ा होता है, ठीक है ना, हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर चौड़ा हो सकता है। और इसकी जो गहराई होती है वो गहराई ज्यादा नहीं होती, गहराई ज्यादा से ज्यादा सिर्फ 200 मीटर होती है, ठीक है ना, 200 मीटर तक इसकी जो गहराई है वो होती है, ठीक है, 200 मीटर तक की इसकी गहराई होती है। यानी इमेजिन करो कि लगभग 200 मीटर तक की वो गहराई होगी, उधर तक वो जमीन जो है वो सेम होगा, लेकिन जैसे आप और अंदर जाओगे तब वो जो है ये आपका एकदम ढलान यानी कि नीचे की तरफ जिसको कॉन्टिनेंटल स्लोप बोलते हैं वो चालू होगा, ठीक है, ये आप इमेजिन करो। तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर ह्यूमंस के हिसाब से अगर बात किया जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जितनी भी फिशिंग्स होती है ना ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ के अराउंड ही होती है, यानी कि जो भी खासकर जो फिशिंग वगैरह करने जाते हैं वो बहुत ही अंदर तक नहीं जाते समुद्र के, वो कहां तक जाते हैं, ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ तक के इलाका जो होता है ना 200 मीटर तक का अंदर का, उधर तक जाते हैं मेनली, मतलब और भी जाते हैं, बड़े बड़े शिप जाते हैं, लेकिन मेनली जो फिशरमैन्स होते हैं ना, जो मछुआरे होते हैं ना, यहाँ पे फिशिंग जो है की जाती है नॉर्मली, इसीलिए ये पार्ट को क्या बोलते हैं, शैलो पार्ट कहा जाता है। और ये जो पार्ट होता है ना शैलो का, इसमें जो सनलाइट होता है ना वो यहाँ तक आराम से पहुंच पाता है, जो सनलाइट होता है वो बहुत ही अच्छे से पहुंच पाता है, जिसकी वजह से बहुत ही अच्छा एक तरीके से रिजल्ट देता है वो। और साथ ही में इसकी वजह से ना एल्गी होता है, प्लैंकटन्स होते हैं ना, यहाँ पे ग्रो करते हैं, एल्गी प्लैंकटन्स ग्रो करते हैं। और आप जानते हो कि जहां पे भी एल्गी और प्लैंकटन्स जो फाइटोप्लैंकटन्स होते हैं, यानी पानी के अंदर जो प्लांट्स वगैरह उगते हैं, तो वो मछलियां जो है उसको खाने के लिए वहां पे रहती है। तो ये इलाका जो रहता है इसमें मछलियां काफी ज्यादा होती है, इसीलिए जो फिशरमैन्स होते हैं ये इस जगह पे मछली मारने के लिए जाते हैं। इसीलिए फिशरीज जो होती है ज्यादातर किसमें होती है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ के पार्ट में होती है। आपको इतना चीज ये सब ध्यान रखना है। और साथ में फूड के अलावा नेचुरल गैस हो गया, आपको पता है ना बड़ी बड़ी कंपनी होती है अपनी बड़ी बड़ी शिप्स को लेके डिगिंग करती है, नेचुरल गैस को निकालती है जमीन के अंदर से। तो ऑब्वियसली यार वो जो खुदाई करते हैं, जो नेचुरल गैस निकाला जाता है वो भी इसी एरिया में से निकाला जाता है, यानी कॉन्टिनेंटल शेल्फ से निकाला जाता है। फिर अगर हम बात करें मिनरल ऑयल हो गया, बहुत सारे अलग अलग मिनरल्स हो गए। एग्जाम्पल के तौर पे मुंबई हाई, आपको पता है मुंबई हाई एक जगह है, जगह का नाम ही है मुंबई हाई, आप सर्च मार लेना। तो मुंबई हाई में ना ये जो कि हमारे अरेबियन सी, अरब सागर है ना हमारा, अरेबियन सी में लोकेटेड है यहाँ पे, जहां से हम लोग बहुत सारे मिनरल ऑयल को और नेचुरल गैस को निकालते हैं, तो वो यहाँ पे सिचुएटेड है। और वो कहाँ पे सिचुएटेड है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ तक का जो इलाका है वहां तक सिचुएटेड है, समुद्र के अंदर, यानी अरेबियन सी के अंदर। समझ में आ गया? तो ये था हमारा पहला पार्ट जिसका नाम था कॉन्टिनेंटल शेल्फ। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब जैसे ही कॉन्टिनेंटल शेल्फ यहां तक खत्म हुआ, उसके बाद अगर हम समुद्र के और अंदर तक जाएंगे और गहरी गहराई में उतरेंगे तो यहां पे क्या शुरू हो रहा है, जैसे मैंने बोला कॉन्टिनेंटल स्लोप शुरू हो रहा है, यानी कि हमारा अगला यहां पे स्टेप जो आ जाएगा वो आ जाएगा कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल स्लोप। क्या आ गया? कॉन्टिनेंटल स्लोप आ गया। ठीक है, अब इसको देखते हैं कॉन्टिनेंटल स्लोप क्या होता है। सबको एक एक करके बारी बारी से सब पढ़ेंगे, आज पूरा ये चीज खत्म करना है हम लोग को। ठीक है, तो कॉन्टिनेंटल स्लोप की बात करें, जैसे ही हमारा कॉन्टिनेंटल शेल्फ जब खत्म होता है तो उसके बाद क्या हो गया, गहरी खाई शुरू हो गई, यानी कि एकदम ढलान में आ गया। तो वो चीज आ गया था, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जो स्लोप है ना वो क्या होने लगता है, स्टीपर होने लगता है, मतलब पतला सा स्टीप हो जाता है, पतले से और गहराई में उतरने लगता है। तो वो चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्टिनेंटल स्लोप बोलते हैं। और जो डेप्थ होता है ना ये स्लोप का, ये लगभग 200 मीटर, जैसे कि हमने अभी भी पढ़ा कि कॉन्टिनेंटल जो शेल्फ था, ये जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ था यहां तक, यहां तक की जो एवरेज गहराई थी वो 200 मीटर थी, 200 मीटर तक की गहराई थी। लेकिन जैसे ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ खत्म हुआ और कॉन्टिनेंटल स्लोप जो शुरू हुआ ये वाला, अब गहराई जो है आपकी बढ़ गई। पहले 200 मीटर से अब 200 मीटर से लगभग 3600 मीटर तक ये गहराई बढ़ गई, यानी कि लगभग 3.5 किलोमीटर तक की गहरी यहां पे खाई तक आप ये चीज जा सकते हो। यानी कि यहां से सीधा सीधा एक बार खाई आ गया पानी के अंदर तो आप डीप में जा सकते हो, लेकिन वो जो होती है चौड़ाई बहुत कम होती है। आप देख सकते हो ना कितना पतला ये, ठीक है ना। तो ये चौड़ाई बहुत कम होती है। बहुत सारे ऐसे होती है कि आपने देखा होगा कि यहाँ पे कुछ शिप्स वगैरह फंस के रह जाते हैं, ठीक है ना, अगर वो डूब जाते हैं तो फंस के रह जाते हैं, उसको निकालना भी मुश्किल हो जाता है। तो ये भी चीज देखा गया है, ठीक है ना। और ये जो कॉन्टिनेंटल स्लोप होता है ये बहुत नैरो होता है, जैसे कि मैंने बोला स्टीप होता है, स्टीप होता है, नैरो होता है। एंड इसीलिए जो कॉन्टिनेंटल स्लोप होता है ना, इसको बाउंड्री ऑफ कॉन्टिनेंट्स कहा जाता है। यानी कि अगर यहां तक कोई गया और उसके आगे गया तो उसका खतरा जो है बढ़ जाता है। तो जो बाउंड्री, क्योंकि देखो खतरा इसलिए बढ़ जाता है ना क्योंकि समुद्र के बीच में आप देखोगे तो बीच में टेकड़ी भी आ जाती है, तो हो सकता है शिप्स को नुकसान भी पहुंच जाए। तो ऐसा हुआ भी है बहुत बार, आपको बताऊंगा आगे आगे स्टोरी, बहुत सारी स्टोरीज भी पढ़ने इस चैप्टर के अंदर, इस चैप्टर के माध्यम से आपको बताऊंगा। Titanic one of the example, डूब कैसे कैसे डूब गया, ये भी एक बहुत बड़ा स्टोरी है ना, तो आप जानते हो। तो इसीलिए ये जो कॉन्टिनेंटल स्लोप है इसको ना बाउंड्री ऑफ द कॉन्टिनेंट कहा जाता है, क्योंकि वो एक बाउंड्री है, आप उसके आगे नहीं जा सकते, ऐसा बाउंड्री आपके लिए। तो जो भी आपको काम करना है, मछली मारना है, फिशिंग करना है, वो यहां तक मार लो, कॉन्टिनेंटल शेल्फ के आगे मार लो, कॉन्टिनेंटल स्लोप के आगे जैसे आप पहुंचोगे तो आपका खतरा जो है बढ़ जाएगा, इस हिसाब से यहां पे बोला गया है, ठीक है। ये हो गया हमारा दूसरा चीज। अब बात करेंगे तीसरा पार्ट, जिसको बोलते हैं अबाइसल प्लेन। क्या बोलते हैं? अबाइसल प्लेन बोलते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, अबाइसल प्लेन क्या होता है, ठीक है। एक मिनट मैं पहले लिख देता हूं स्पेलिंग इसका, अबाइसल थोड़ा सा स्पेलिंग अलग है इसका, A A B Y double S A L, abyssal, और ये है प्लेन्स। उम्मीद कर रहा हूं दोस्तों आपको हर चीज मैं यहाँ पे क्लियर करा दूंगा, आप टेंशन मत लेना, बस आप थोड़ा सा देख लो। अब देखो अबाइसल प्लेन क्या है, डायग्राम में आपको किधर दिख रहा है अबाइसल प्लेन, आप बुक में भी आप देखोगे तो नीचे की तरफ दिख जाएगा। तो जैसे ये वाला पार्ट दिख रहा है, यानी कि ये जो कॉन्टिनेंटल स्लोप जा, ये कॉन्टिनेंटल स्लोप था ना, ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ, ये कॉन्टिनेंटल स्लोप, अब उसके बाद जो पार्ट शुरू हो गया ये हो गया अबाइसल प्लेन। अबाइसल प्लेन नाम में ही देखोगे तो प्लेन आ गया। तो प्लेन मतलब क्या होता है, एक पर्टिकुलर प्लेन इलाका। जैसे हमारी जमीन जो होती है, रोड चलते हैं रोड पे, तो रोड क्या है, पूरा प्लेन है ना, उबड़ खाबड़ है क्या रोड, ऐसा ऐसा, कभी ऐसा है कभी ऐसा ऐसा पहाड़ जैसा है क्या, नहीं ना, प्लेन है वो। यानी कि ये एक प्लेन है और इसका नाम रखा है अबाइसल प्लेन। यानी कि इसमें अगर हम बात करें कि जो कॉन्टिनेंटल स्लोप जैसे ही खत्म होता है तो वहां पे क्या आ जाता है, अबाइसल प्लेन आ जाता है, जो कि एक फ्लैट पार्ट माना जाता है पूरे समुद्र के अंदर, ठीक है। जैसे कॉन्टिनेंटल स्लोप खत्म हो गया तो एक एक प्लेन शुरू हो जाता है, यानी कि पूरा का पूरा फ्लैट सरफेस है, सी बेड की जैसा पूरा फ्लैट पार्ट है। और ये जो अबाइसल प्लेन है ना, इसमें बहुत सारे सबमर्ज लैंडफॉर्म्स भी होते हैं, जैसे कि कुछ पहाड़े होते हैं, हिल्स भी होते हैं और प्लेट्यूज भी होते हैं। यानी कि इसमें कहीं ना कहीं छोटे छोटे पहाड़ और प्लेट्यूज आपको अंदर की तरफ भी देखने मिलते हैं। तो ये है अबाइसल प्लेन। अब अबाइसल प्लेन के बाद एक और चीज आ जाता है, फोर्थ पॉइंट अगर हम बात करें यहाँ पे, जिसका नाम है माउंटेन रेंजेस एंड प्लेट्यूज। यानी कि जैसे मैंने बोला अबाइसल प्लेन्स के अंदर बहुत सारे माउंटेन्स, हिल्स वगैरह आते हैं, प्लेट्यूज आते हैं, तो वो क्या है, तो ये हम लोग डिस्कस करेंगे। माउंटेन रेंजेस and plateaus. ये क्या है, इसको थोड़ा सा हम लोग स्टडी करते हैं, माउंटेन रेंजेस एंड प्लेट्यू, ठीक है। इसको मैं रफ कर देता हूं फिलहाल में, क्योंकि ये स्पेस भी हमें जरूरत पड़ेगा, ठीक है ना। ओके, थोड़ा सा देख लो अच्छे से। आप देखो ये चैप्टर आपको ना हंड्रेड परसेंट एकदम कॉन्सेप्ट नॉलेज के साथ आपको क्लियर हो जाने वाला है, क्योंकि आपको इसके बाद कभी कोई परेशानी नहीं होगी अगर आप ध्यान लगा के देख रहे होंगे तो, ठीक है, इतना मैं आपको बोल सकता हूँ। तो माउंटेन रेंजेस एंड प्लेट्यू के हिसाब से अगर मैं बात करूं कि जो आ, समुद्र के अंदर आप जैसे जाओगे तो बहुत सारे हिल्स, बड़े बड़े अंदर की तरफ से हिल्स, कुछ माउंटेन्स जो है आपको देखने मिलेंगे ओशन बेड के ऊपर, तो उसी को क्या बोलते हैं दोस्तों, सबमर्ज्ड हिल कहते हैं। उसको भी क्या, उसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, सबमर्ज्ड हिल बोलते हैं और माउंटेन्स बोलते हैं, ठीक है, जो हमारा टॉपिक है, यानी कि कहीं ना कहीं पानी के अंदर डूबा हुआ पहाड़, सबमर्ज हिल, माउंटेन्स, क्योंकि हमने नॉर्मली तो माउंटेन पहाड़ कहाँ देखे, जमीन के ऊपर देखे, लेकिन यार समुंदर इतना गहरा है उसके अंदर भी ये पहाड़ आ सकता है, उसके अंदर भी प्लेट्यूज जो है, है और वो डूबे हुए हैं पानी के अंदर, इसके लिए इसको सबमर्ज्ड पहाड़ यानी हिल्स और माउंटेन रेंजेस कहा जाता है, ठीक है ना। तो हिल्स जो है हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर चौड़े हो सकते हैं, यानी इतने बड़े बड़े हंड्रेड किलोमीटर, आप जानते हो दोस्तों कितना होता है, तो हंड्रेड किलोमीटर चौड़े चौड़े यहाँ पे माउंटेन्स एंड यहाँ पे थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर लंबे, यानी कि आप समझ सकते हो थाउजेंड किलोमीटर लंबे, क्योंकि हम लोगों को तो हाइट पता ही है ना लगभग कितनी गहराई है समुद्र की, छत्तीस सौ या फिर थर्टी सेवन हंड्रेड तक की गहराई है, एवरेज गहराई है, ये एवरेज है। लेकिन आप इमेजिन कर सकते हो, मैंने अभी बोला थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर लंबे, तो थाउजेंड ही है ना, ये तो थर्टी सेवन हंड्रेड है, तो थाउजेंड तो उससे बहुत छोटा हो गया, यानी कि आप समुद्र की गहराई में जब उतरोगे तो वहां पे भी हजार हजार किलोमीटर लंबे लंबे पहाड़ और, और लगभग सौ सौ किलोमीटर चौड़े पहाड़ आपको देखने मिलेंगे पानी के अंदर, ठीक है। और ये जो होते हैं ना, ये मराइन आइलैंड्स में नॉर्मली दिखते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारे आइलैंड्स जो आते हैं, तो आइलैंड मतलब क्या होता है, वो अंदर से ही निकला है ना जमीन, तो कहीं ना कहीं पानी के अंदर से एक जमीन निकला हुआ है और वो क्या है आपका आइलैंड। तो आप बोलते हो ना ये आइलैंड, पानी के समुद्र के बीचों बीच एक आइलैंड कहां से आ गया, पत्थर कहां से आ गया, तो पत्थर अंदर से ही निकला हुआ है, समझ लो ये चीज। ये दिख रहा है आपको, ये जो चीज दिख रहा है ये बाहर निकला हुआ है ना, तो ये ऐसा टोकीला तो होगा नहीं क्योंकि ये डायग्राम में वैसा दिख रहा है, लेकिन एक्चुअल में तो जमीन होगा ना थोड़ा सा लंबा चौड़ा, ठीक है ना, जो बहुत सारे आइलैंड होते हैं, तो कहीं ना कहीं वो जो आइलैंड होते हैं वो क्या होते हैं, एक सबमर्ज्ड माउंटेन या फिर हिल्स होते हैं, जो कि एक ऊपर की तरफ से फ्लैट सरफेस होता है और उसके ऊपर लोग रहते भी है कहीं कहीं पे आइलैंड के ऊपर, या फिर आप घूमने के लिए जाते हो आइलैंड, या फिर कोई कहीं कहीं तो सिर्फ पेड़ पौधे ही होते हैं वैसे, ठीक है। समझ में आ रहा है दोस्तों यहाँ पे मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो उसको हम लोग मराइन आइलैंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, मराइन आइलैंड्स बोलते हैं। एंड ये जो होता है इसमें बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पे Iceland in the Atlantic Ocean, Atlantic Ocean आपको पता ही है, तो उसमें एक आइसलैंड करके है, तो वो एक आइसलैंड जो है ना वो एक तरीके से पहाड़ी है, बर्फ का बना हुआ, ठीक है ना, आइसलैंड आपने नाम तो सुना होगा ये कंट्री का, आइसलैंड, ग्रीनलैंड, आइसलैंड। तो आइसलैंड क्या है, एक तरीके से पूरा अटलांटिक ओशन में निकला हुआ उभरा हुआ एक सबमर्ज्ड हिल ही है, एक सबमर्ज्ड माउंटेन है। फिर यहाँ पे अंडमान एंड निकोबार आइलैंड हमारे इंडिया में आपको तो पता ही है, अंडमान एंड निकोबार ये भी तो एक आइलैंड है ना, ये भी मराइन आइलैंड है, पानी के समुद्र के अंदर से निकला हुआ एक पहाड़।
उसके ऊपर यहाँ पे घूमने भी जा सकते हो आप अंडमान एंड निकोबार में, ठीक है। तो वहां पे हो गया बे ऑफ बंगाल, ये सब कुछ एग्जांपल है, ठीक है ना। फिर ये जो मराइन आइलैंड्स जो होते हैं ना यहाँ पे, ये फ्लैट होते हैं, ठीक है ना, ऊपर की तरफ से फ्लैट होते हैं, भले ये दिखने में ऐसा आपको मैं डायग्राम में दिखा रहा हूँ, लेकिन चपटे होते हैं ना ऊपर की तरफ, तो ये बहुत बड़े होंगे ना, लंबे चौड़े होंगे। तो पहाड़ के जब टॉप पे पहुंचते हो तो क्या एकदम वो धारदार चौकीले होते हैं क्या, ट्रायंगल होते हैं क्या? नहीं, हम लोग को दूर से दिखते हैं ऐसे, लेकिन ऊपर की तरफ जो पार्ट होता है वो काफी ज्यादा चपटा होता है, फ्लैट होता है इस प्रकार से, या फिर हो सकता है थोड़ा बहुत इस प्रकार का होगा। तो उसके ऊपर कोई इंसान या फिर कोई चीज उग सकती है, ग्रो हो सकती है, प्लांट्स ग्रो हो सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा होता है, एक शहर के बराबर होता है, इतने बड़े बड़े होते हैं ना, हंड्रेड किलोमीटर चौड़े मतलब एक शहर हो गया ना, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया हंड्रेड किलोमीटर चौड़े होते हैं, तो इमेजिन कर लो आप कि कितने बड़े बड़े होते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे बहुत सारी चीजें एग्जाम्पल्स है जिसको हम लोग सबमरीन प्लेट्यूज भी बोलते हैं। For instance Chagos plateau Indian Ocean में, ठीक है ना, जो प्लेट्यू होते हैं ना पहाड़ी, चागोस प्लेट्यू नाम है इंडियन ओशन में। तो ये कुछ एग्जांपल है किसका, माउंटेन रेंजेस एंड प्लेट्यूज का। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। तो फोर्थ हमने पढ़ लिया। अब एक और चीज हमें पढ़ना है जिसका नाम है marine marine deeps and marine trenches. अब ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज आने वाला है, देखो यहां पे बताऊंगा आपको। मराइन ट्रेंचेस, यहां पे चार हो गया, यहां पे पांचवा लिखता हूं, ठीक है, जगह अभी खत्म हो रहा है ना हमारा, ठीक है, यहाँ यहाँ पे मैं पांचवा लिखता हूं, फिफ्थ पॉइंट। फिफ्थ पॉइंट इसका नाम है, आखिरी है, इसको देख लो फिर हमारा लेक्चर खत्म हो जाएगा। Marine deeps and trenches, marine deeps and marine trenches, ठीक है। देखो marine deep and marine trenches. अब क्या होता है, जैसे यहां तक हमने पढ़ लिया, मराइन आइलैंड देख लिया, ठीक है ना, यहाँ पे आइलैंड उभर के ऊपर की तरफ से आ जाते हैं तो मराइन आइलैंड हमें पता चल गया, ठीक है ना। अब इसके बाद पहाड़ी वगैरह हो गया, अब उसके अंदर कुछ आएगा मराइन डीप। अब डीप का मतलब क्या होता है, गहराई। डीप मतलब क्या होता है, गहराई। और ट्रेंचेस का मतलब होता है और ज्यादा गहराई, यानी कि एक तरीके से खाड़ी आप समझ लो, एक तरीके से अंदर गया हुआ एक स्टिप नैरो पतला सा रास्ता जो अंदर की तरफ डीप में गया हुआ है। तो ये क्या है, हम लोग इसको समझते हैं। तो यहाँ पे ओशन बेड के अंदर ना कुछ ऐसे लैंडफॉर्म्स भी जो होते हैं वो काफी ज्यादा गहराई में होते हैं, गहरी होती है, डीप होते हैं, नैरो होते हैं और चपटे होते हैं, पतले होते हैं, ठीक है ना, बहुत सक्रिय होते हैं, नैरो होते हैं और ये होते हैं, और इसी को मराइन डीप या फिर मराइन ट्रेंचेस कहते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पे एक मैं बता बताऊं, यहाँ पे आप देखोगे, अब जैसे मराइन आइलैंड खत्म हो गया तो यहाँ पे आपको बहुत सारे प्लेन्स देखने मिल रहे हैं, लेकिन अचानक से यहाँ पे आने के बाद आप देखोगे इतनी बड़ी गहरी खाई जैसी चीज हो गई, तो इसको नाम दिया गया है मरियाना ट्रेंच। तो एक नाम है मराइन ट्रेंच बोलते हैं, लेकिन एक एक्चुअल में नाम है जिसका नाम रखा गया है मरियाना ट्रेंच। और ये जो चीज है ना मरियाना ट्रेंच, अगर मैं आपको एक जनरल नॉलेज के हिसाब से भी बता दूं तो मरियाना ट्रेंच जो है पैसिफिक ओशन, आपको पता है ना सबसे बड़ा महासागर पैसिफिक ओशन, प्रशांत महासागर, आप जानते ही हो पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा ओशन कौन सा है, पैसिफिक ओशन है। तो पैसिफिक ओशन के अंदर एक सबसे बड़ी गहरी खाई है, जिसका नाम है मरियाना ट्रेंच। और यही क्या है, मराइन ट्रेंच है, यानी समुंदर के अंदर एक ट्रेंच है, एक डीप है, एक नैरो पतली से सक्रिय रास्ता है, अंदर की तरफ गया है, गहरी खाई है समझ लो। और उसकी जो हाइट है, मैं आपको बताऊंगा तो आप दंग रह जाओगे, उसकी हाइट जो है दोस्तों 11,034 किलोमीटर है। 11,034 किलोमीटर यार, मतलब लाइक I can't imagine, माफ कीजिएगा किलोमीटर नहीं होता है, हाँ माफ करना दोस्तों, मीटर है, 11,034 मीटर, यानी कि एवरेज इसका अगर मैं बात करूं तो ये कितना हो गया, 11 किलोमीटर हो गया। इमेजिन कर पा रहे हो ग्यारह, ग्यारह किलोमीटर कितना होता है, इमेजिन करो, यानी कि आप 11 किलोमीटर अंदर तक जा रहे हो। माउंट एवरेस्ट सबसे बड़ा चीज माना जाता है पूरे वर्ल्ड में, आप जानते हो ना, उसकी हाइट जानते हो कितनी है ऊपर की तरफ। ये मराइन ट्रेंच, मरियाना जो ट्रेंच है वो नीचे की तरफ है ना, समुद्र के अंदर गहराई है ना, यानी कि धसा हुआ है अंदर की तरफ, पृथ्वी के अंदर धसा हुआ है, तो उसकी हाइट 11,000 किलोमीटर है, अ, 11,000 मीटर है, यानी 11 किलोमीटर है। आपको पता होगा सबसे ऊंची चीज पृथ्वी के ऊपर, ऊपर की तरफ गई हुई वो क्या है, माउंट एवरेस्ट है। तो माउंट एवरेस्ट की जो हाइट है ना दोस्तों, वो है दोस्तों 8848 किलोमीटर, अ, मीटर, मतलब उसकी जो हाइट है लगभग सिर्फ 8 किलोमीटर है, यानी कि माउंट एवरेस्ट से भी लगभग 3 किलोमीटर ज्यादा गहराई किसकी है, मरियाना ट्रेंच की है। यानी कि दुनिया में सबसे बड़ी अंदर धसी हुई चीज क्या है, मरियाना ट्रेंच है, जो कि पैसिफिक ओशन में पाया जाता है। सोचो, इमेजिन करो कोई अंदर चला गया तो 11 किलोमीटर तो अंदर चला जाएगा यार, ये कितनी अजीब बात है, ठीक है। और सबसे ऊंची वाली चीज कौन सी है, माउंट एवरेस्ट, आठ हजार आठ सौ फोर्टी एट किलो, अ, फोर्टी एट मीटर, बार बार किलोमीटर बोल देना वो तो बहुत बड़ा हो जाएगा, मीटर है, ये चीज ध्यान में रखना, ठीक है। तो ये माना जाता है। तो मिड ओशन यानी कि समुद्र के बीचों बीच अंदर की तरफ जो है ये आ, गया हुआ है, मरियाना ट्रेंच जो है गया हुआ है, काफी ज्यादा डीप है। और यहाँ पे बहुत सारे एक्टिव वॉल्केनोज भी पाए जाते हैं, यानी कि अगर कोई जाएगा वहां पे तो उसको देखने मिलेगा बहुत सारे एक्टिव वॉल्केनोज। और इसके लिए इसको अर्थक्वेक प्रोन एरिया, यानी कि वहां पे भूकंप वगैरह आता है, क्योंकि वॉल्केनो एक्टिव है ना, तो वॉल्केनो या ज्वालामुखी जो है हमेशा फटते रहेंगे, तो इसके लिए अर्थक्वेक वगैरह आने के चांसेस बहुत ज्यादा होता है। और इसी की वजह से बहुत सारे सुनामी आने का भी खतरा वहां पे वो रीजन में बहुत ज्यादा होता है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज भी बहुत ही इजीली समझ में आ गया होगा। तो यही था दोस्तों हमारा टोटल ओशन रिलीफ, जो हमने पूरा का पूरा आपको एक्सप्लेन कर दिया। क्या एक्सप्लेन कर दिया कि किस हिसाब से हमारा पूरा समुंदर के अंदर चीजें होती है, कॉन्टिनेंट होता है, कोस्ट लाइन होता है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ होता है, फिर कॉन्टिनेंटल स्लोप देख लिया हमने, मराइन आइलैंड क्या होता है जिसमें mountain ranges and plateau cover हो गया, अबाइसल प्लेन था यहाँ पे, यहाँ पे प्लेन देख लिया, फिर कैसे गहराई नीचे उतर जाती है तो उसको marine marine deeps and marine trench बोलते हैं, जिसको एक एग्जांपल के तौर पे माना गया है पैसिफिक ओशन में मरियाना ट्रेंच, जो कि सबसे गहरी चीज है दुनिया में, 11,034 मीटर की, 11 किलोमीटर के लगभग आसपास। तो यार देखो यार ये सब चीज हमने एक्सप्लेन कर दिया है। तो बस यही था हमारा आज का lecture video. आज का लेक्चर बस मैं यहीं पे स्टॉप करूंगा, जिसमें हमने पूरा का पूरा ओशन रिलीफ को खत्म कर दिया, लेकिन कुछ चीजें बची हुई है इस चैप्टर में जो हम लोग को आपको पढ़ाना है, तो कंटिन्यू करेंगे हम लोग, बट आज नहीं, हम लोग करेंगे इसको नेक्स्ट लेक्चर यानी लेक्चर नंबर 2 में। लेक्चर नंबर 2 फटाफट से आपके लिए लेकर आ जाऊंगा और हर चीज हम लोग अच्छे से पढ़ लेंगे, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को शेयर करो और बताओ यार कितना बेहतरीन हम लोग ने मेहनत किया है और ये चैप्टर को इतना अच्छे से कंसेप्चुअल नॉलेज के साथ पढ़ाया है दोस्तों, तो प्लीज फटाफट से शेयर कर दो। एंड दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.